जय श्री राम, हर हर महादेव। दिनेश गुरु यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। आइए जानते हैं कार्तिक कृष्णा रमा एकादशी की कहानी और महत्व। भगवान कृष्ण बोले कि हे युधिष्ठिर, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम रमा एकादशी है। इसके महात्म्य की कथा ऐसे है। एक मुचकंद नामक राजा सत्यवादी और विष्णु जी का भक्त था। उनकी कन्या का नाम चंद्रभागा था। उसका विवाह राजकुमार शोभन के साथ किया। शोभन का शरीर निर्बल था, श्रद्धा उसकी पूर्ण शक्तिशाली थी। एक दिन शोभन ससुराल में था और रमा एकादशी आ गई। मुचकंद राजा ने ढिंडोरा पिटवा दिया, आज सब प्रजा को उपवास करना होगा, हाथी, घोड़े, ऊंट इत्यादि पशुओं को भी अन्न मत देना। राजकुमार शोभन मुनादी सुनकर के पत्नी के पास गया और कहने लगा, मैंने उपवास किया तो अवश्य मर जाऊंगा, क्योंकि मेरा शरीर निर्बल है। कहिए क्या किया जाए। पत्नी बोली, यदि उपवास की शक्ति नहीं तो यहाँ से किसी दूसरे स्थान पर आप चले जाइए। शोभन ने उत्तर दिया, ये बात निश्चित है कि मेरे शरीर में उपवास करने की शक्ति नहीं है, परंतु श्रद्धा भक्ति मेरे मन में पूर्ण है। वह शिक्षा दे रही है, चाहे शरीर छूट जाए, व्रत पूर्ण है, होना चाहिए। वह शिक्षा दे रही है, चाहे शरीर छूट जाए, व्रत को न तोड़ूंगा। अतः उसने रमा एकादशी का व्रत किया, भूखा प्यासा रहकर दिन को व्यतीत किया, कष्ट पाकर रात्रि को जागरण कर, पूरी रात्रि जागरण करके रात्रि निकाल दी। प्रातः हो गई। प्रातः होने के प्रथम पहर में ही उसने प्राण त्याग दिए। व्रत के प्रभाव से उसे इंद्राचल पर्वत पर रत्न जड़ित उत्तम नगर प्राप्त हुआ। यहाँ इंद्र के समान आनंद लेने लगा। गंधर्व और अप्सराएं उसकी स्तुति करने लगी। एक समय मुखचंद नगर का रहने वाला एक ब्राह्मण सोम शर्मा नाम का तीर्थ करने को घर से निकला। घूमता घूमता उसी नगर में पहुंचा जहां राजा मुचकंद का दामाद स्वर्ग भोग रहा था। उससे जाकर पूछा, किस प्रकार से यह उत्तम नगर आपको प्राप्त हुआ? कौन से पुण्य का फल प्रकट हो गया? शोभन ने उत्तर दिया, यह सब प्रभाव रमा एकादशी का है। मेरे जन्मों के अनंत पाप रमा एकादशी व्रत करने से नष्ट हो गए और ये अनुपम नगर प्राप्त हुआ है, परंतु ये नगर अध्रुव है। ध्रुव बनाने की शक्ति एक मेरी पत्नी में ही है, अतः उसे यह शुभ संदेश अवश्य दे देना।
ब्राह्मणों ने घर आकर चंद्रभागा से सब समाचार कहा और उसे मंदराचल पर्वत पर मुनि वामदेव के आश्रम में ले गए। मुनि ने चंद्रभागा के मंत्रों द्वारा अभिषेक किया। वह दिव्य शरीर धारण कर पति के पास चली गई। पति को कहने लगी, मैं जन्म में एकादशी का व्रत करती रही हूँ, उसके प्रभाव से तेरा अनुपम नगर ध्रुवलोक के समान अचल होगा। इस माध्यम की कथा सुनने से भी विष्णु लोक का फल प्राप्त हो जाता है। और एकादशी प्रत्येक जातक को करनी चाहिए। प्यारे, एकादशी के दिन अन्न का परित्याग कर देना चाहिए, फलाहार करना चाहिए। फलाहार में क्या करें? रमा एकादशी का फलाहार, केले का सागार काम में लेना चाहिए। रमा एकादशी के दिन केले का ही सागार करना चाहिए। जय जय श्री सीताराम, हर हर महादेव।